Astrology Simpliyfied में आपका स्वागत है। ज्योतिष सलाह में आज हम बात कर रहे हैं, जो भी आपका लग्न लग्न है, लग्न लाड है, इसके अनुसार ही आपका इनर व्यक्तित्व रहता है। मतलब आप उसके अनुसार ही अपने लग्न के अनुसार ही आप अपना इमोशंस है, आपका चाहत है, आपका कार्य है, यह सब लग्न के अनुसार ही बताता है। तो जब भी आप देखेंगे कि आपका अंदर की जो चाहत है, आप क्या किस लिए लग्न मतलब आप जब जन्म लिए तो आपके सामने वो लग्न आया है तो आपका पर्पस भी वो हो जाता है लग्न के अनुसार। तो हम देखेंगे कि लग्न के अनुसार पर्पस कैसे देखते हैं। तो सर्वप्रथम देखें, मान लो कि आपका एक नंबर आने मेष लग्न है, आठ नंबर है वृश्चिक लग्न है, तो इसका जो स्वामी होता है वो मंगल होता है। और मंगल जो वो आपकी जो चाहत बनाएगा, मतलब आपकी इच्छा इच्छा का इच्छाएँ रहेगी, उसके लिए आप यहाँ अपना इच्छाओं के के लिए आए हैं जो आप अपने लग्न के अनुसार करेंगे। इसी प्रकार से अगर आपका वृषभ लग्न और तुला लग्न है तो यहाँ शुक्र ग्रह है, तो शुक्र जो है आपका आनंद का है, विलासिता का है, उसके लिए यह दर्शाता है। इसी तरह अगर मरकुरी वाले लग्न है आपके तीन नंबर और मिथुन और छः नंबर आपके छः नंबर कन्या लग्न है, तो आपका जो लग्न का स्वामी बनता है वो बुध बनता है। बुध माइंड और माइंड का जो एनालिटिकल पावर है उसका यूज़ आप करेंगे। इसी तरह से चंद्रमा का चार नंबर कर्क राशि कर्क लग्न होगा तो आपका इमोशंस आपका कार्य करेगा आ, हर क्षेत्र में। उसी तरह से आपका इनर बॉडी जो काम करेगी, लग्न नहीं आपकी इनर बॉडी है, आप अंदर से क्या चाहते हैं वो कार्य करता है। तो सिंह लग्न है तो आपका जो आपका इंटेलिजेंसली आप कार्य करेंगे। इसके लिए आपके जो भी लीडरशिप का जो कार्य है वो आपका बन जाएगा। इसी तरह से आपका अगर धनु लग्न है या मीन लग्न है तो इसका स्वामी गुरु होता है। तो गुरु जो है ये लग्न वाले जो रहेंगे वो आप सोसाइटी में कुछ चेंज करने का आपको कार्य रहेगा, आपकी चाहत रहेगी अंदर से। इसी तरह से अगर आपका दस नंबर मकर लग्न और ग्यारह नंबर कुंभ लग्न है तो आपकी चाहत रहेगी सर्विस करने के लिए दूसरों के लिए। तो इस तरह से जो हमने देखा कि लग्न का जो कि आपको अंदर से आपको क्या करने की एक क्षमता देता है, वो आप अपने लग्न के अनुसार देख सकते हैं। फिर ये देख सकते हैं कि लग्न का स्वामी कहाँ बैठा है, उसको भी देखा जाता है। और इसको जब भी इनकी दशाएँ, अंतर्दशाएँ आएगी तो वो एक्टिवेट होगा, तो आपका जो पर्पस है लग्न के अनुसार वो फुलफिल होता है और ये एक अच्छी बात होती है। तो आपको देखना चाहिए। अगर इसी तरह से आज जैसे चंद्रमा और सो का जो है वो कर्क लग्न वालों के लिए और सूर्य जो है वो आपके सिंह लग्न के लिए होता है। तो इनके आपको आप इनके दर्शन करके, इनकी पूजा आराधना करके अपने को आपको आपको ये महसूस होगा कि इस लग्न वालों के लोगों के लिए ये दोनों जो ग्रह आपको दिखते हैं तो इनकी पूजा आराधना करना चाहिए, जिससे कि आपको और भी आपके कार्य क्षेत्र में जो इनर आपका करने का रोल है वो बहुत अच्छा होगा। तो इस तरह से आपने देखा कि अगर जब भी आपको लग्नेश की दशा अंतर्दशा हो या फिर गोचर में जब ये लग्न के स्वामी की जब गोचर में ये आपके लग्न से जाते हैं, लग्न के स्वामी से जाते हैं या दसम भाव के लग्न से जो दसम भाव उस पर से जब आपका लग्नेश का गोचर में मोशन होगा या गोचर में आएगा तो ये एक्टिवेट होके आपको आपके इनर लिए जो आप चाहते हैं वैसे आपका जो इनर बॉडी और लग्न के अनुसार हमने बताया वैसे कार्य आपका करने का इच्छा होगी और आप उसमें अच्छे कार्य करेंगे। तो ये आपने देखा किस तरह से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मान लो मेरा वार्षिक लग्न है तो वार्षिक लग्न का जो स्वामी होता है मंगल है, तो हमको इच्छाएँ जो अंदर से हमारी इच्छाएँ वो हम पूर्ण करेंगे। और जब जब भी या तो मंगल की दशा आएगी तो उसमें ये वो एक बहुत अच्छा हमारे ज़िंदगी में हम हमारी जो इच्छाएँ हैं वो उस टाइम पे कर पाएंगे जब लग्न इसके मंगल की दशा आएगी। अगर वो नहीं आ रही है आपकी तो आपको क्या करना है कि वो देखना है कि जहाँ भी मंगल बैठा है और या दसम भाव में कि पैसे जब जाएगा तो जब मंगल आपके लग्न से जाएगा गोचर में या आपका जहाँ बैठा वहाँ पे जाएगा और या दसम भाव से जाएगा तो तब भी आप अपनी जो इच्छाएँ हैं वो इनर इच्छाएँ जो आपके अंदर से आएगी वो ज़रूर पूर्ण कर पाएंगे। तो इस तरह से आप हर एक लग्न का भी देख सकते हैं। अगर आपकी दशा अंतर्दशा नहीं आ रही तो गोचर के के थ्रू भी इसको इस तरह से देखा जा सकता है। ये सरल सी जानकारी दी है, आप हर एक लग्न वाले पे इसको लगा के देखिए और आपको अपने इनर जो वाइज है वो सुनने को मिलेगी और उसका उस तरह से आप जैसे हर एक लग्न के बारे में बताया वैसे आप अपनी जो आपका जीवन है लग्न के अनुसार आपने जन्म लिया है तो आप वैसा कार्य आपका कर पाएंगे। तो ये सरल सी जानकारी हमने देने का प्रयत्न किया। आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहा तो हमारे चैनल Astrology Simpliyfied को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और उपलब्ध वीडियो का भी लाभ उठाइए जो हमारे चैनल Astrology Simpliyfied पर उपलब्ध हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के, वीडियो को लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।